इंदौर में लगातार कोरोना वायरस के मामलों में गिरावट जारी है। पिछले कुछ दिनों से नए मिलने वाले मामलों की संख्या 100 के नीचे ही आ रही है। इंदौर में नवंबर के पहले दिन सिर्फ छिहत्तर ही नए पॉजिटिव मामले सामने आए। इसके पूर्व जुलाई 28 तक चौहत्तर निकले थे। लंबे समय के अंतराल के बाद इंदौर में सक्रिय मामलों की संख्या ढाई हजार से कम हुई है। इंदौर में आखिर आठ दिनों में 878 ही पॉजिटिव पाए गए हैं। मध्य प्रदेश के स्थापना दिवस के अवसर पर सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में ही कोरोना संक्रमित देखने को मिले। भोपाल में एक बार फिर से नए मरीजों की संख्या 200 से ज्यादा मिली। एक नवंबर को मध्य प्रदेश में कोरोना से सात मौत हुई। 26 अक्टूबर को पांच मौत के बाद सबसे कम मौत नवंबर के पहले दिन हुई। इंदौर में अभी तक छह सौ बयासी की मृत्यु कोरोना से हुई है और चौंतीस हजार एक सौ पंचानवे संक्रमित मरीजों में से इकतीस हजार एक सौ ग्यारह लोगों ने कोरोना को मात दी है। कुल उन्नबे मरीज आज डिस्चार्ज किए गए। इस समय 2402 पॉजिटिव मरीज अपना उपचार करवा रहे हैं और अब तक चार लाख दस हजार चार सौ अट्ठाईस टेस्ट किए जा चुके हैं। अब तक मध्य प्रदेश में दो हज़ार नौ सौ उनसाठ लोगों की मौत हुई है, जिसमें इंदौर में छह सौ बयासी, भोपाल में चार सौ इक्यासी, जबलपुर में दो सौ चार, ग्वालियर में एक सौ बासठ, सागर में एक सौ चौबीस, उज्जैन में संतानवे, खरगोन में चौंसठ, दमोह में बासठ, बैतूल में इकसठ, होशंगाबाद में उनचास, रीवा में तीस मौत सहित भोपाल में 220, ग्वालियर में 36, जबलपुर में 30, रीवा में 21, बालाघाट में 19, शिवपुरी में 18, सागर और मुरैना में 16-16, बैतूल और सतना में 15-15, होशंगाबाद में 14 नए पॉजिटिव सामने आए हैं, जिसके चलते अभी मध्य प्रदेश में एक लाख बहत्तर हजार एक सौ अट्ठासी कोरोना संक्रमण के मामले हो गए हैं, जिसमें से एक लाख साठ हजार सात सौ तिहत्तर ठीक हुए हैं, दो हजार नौ सौ उनसाठ की मौत हुई है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।